हेलो फ्रेंड्स देखिए मित्रों आज हम एक बहुती बहुती बहुतोपून टोपिक पर चर्चा करने जा रहे हैं हमारे टोपिक रहेगा राश्टपती का चुनाव कैसे होता है क्योंकि आप हाल ही में राश्टपती पत के लिए चुनाव होने हैं और इसके अंदर कौन- बार इसे चर्चा करेंगे तो राश्टपती पत के लिए 2023 में जो राश्टपती पत के लिए चुनाव होने हैं इस पर कौन-कौन से कंडिडेट भाग ले रहे हैं उन सब पर चर्चा करेंगे सबसे पहले तो हम चर्चा करेंगे कि राश्टपती पत का जो चुनाव है वो क क्या किया जाता है यह तयार किया जाता है निर्वाचक मंडल एक ऐसा मंडल होता है जो चुले वे परती निदियों के दवरा तयार किया जाता है इसमें पचास लोग जो हैं यह प्रोपोजर के तोर पर होते हैं प्रस्तावक के तोर पर होते हैं और पचास लोग जो हैं वह आ कंडिडेट माना जाता है ये एक निर्वाचक मंडल के द्वारा किया जाता है ये एकल संकर्मनिय मतपति के द्वारा किया जाता है बात है कि अभी जो 2022 की जो इलेक्शन होने हैं इसमें कौन कंडिडेट जो है वो ये हैं आपके द्रोपति मुर्मू जो एंडिये की राष्ट राश्पति पद की उम्मिद्वार हैं एक एंडिये प्रेजिडेंशियल नॉमिनी डॉक्टर द्रोपती मुर्मू कौन ही ये ये आदिवासी समुदाय को रिप्रेजेंट करती हैं उडिशा से सम्मंद रखती हैं ये एंडिये के दवारा चला गया एक बहुती बड़ी चाल ह जो की अपना वोट बेंक और एक तरह से अपने जो राश्पति पद की दावेदारी है उसको और भी पुक्ता करती हैं मजबूत बनाती है अब यहाँ पर देख लेते हैं राश्पति पद के चुनाओं में कौन-कौन लोग पार्टिसपेट करते हैं तो देखे यहाँ पर राश्पति चुनाओं में लोग सभा के जो 543 सदश्य होते हैं और राज्य सभा के 233 सदश्य जो सांसद होते हैं वो इसमें भाग लेते हैं सांसद जो होते हैं जो विदाय जो MP जिनको बोला जाता है इंगलिस में हम इनको क्या बोलते हैं MP बोलते हैं यानि राज्य सभा क के सवा के सदेश्यों को भी MP बोला जाता है यह अगर जो देखा जाए कुल मिला दिया जाए इनको तो यह आपके बन जाते हैं 776 जो है यह कंडिडेट बनते हैं 776 कितने कंडिडेट बन जाते हैं यह आपके 776 कंडिडेट बनेंगे आपके 776 कंडिडेट जो है यह आपके बनते हैं इनके मतों की अगर जो कुल वेलो की देखी जाए तो बनती आके 5,44,200 इस प्रकार से यदि हम इसको 776 यानि 736 को इससे डिवाइड कर दें तो एक सांसद की वेलो आती है 700 वोट तो यह 700 वोट यानि जब 1 MP वोट डालता है तो उस वोट को इस इक्वल टू जो है 700 काउंट किया जाता है यानि 700 वोट के ब्राबर उसका एक वोट होता है साथ में यदि बात करें तो इसमें आपके राष्टपति चुनाओं में सभी राज्यवाइ है और दिल्ली है वहां की चुनवे परती निदी भी भाग लेते हैं के अंदर सासित क्योंकि दो ही के अंदर सासित चेत्रों के अंदर क्या हापके चुनवे परती निदी हैं दिल्ली और पुदूच्वेरी के अंदर यादि इनकी बात करें हम इनके वोट की कुल वेलू का क्या देखे जाए तो 10,86,431 बन जाती है अब कौन जो उम्मिद्वार है वो राष्टपती बनेगा अब ये जो वोट है इस वोट के डिवाइड कर दिया जाए इस वोट को कितने जो राष्टपती पद के उम्मिद्वार हैं मान लिजे दो उम्मिद्वार हैं उससे इसको अ पक्सि पार्टियों की तरफ से जो सेयों मोर्चा बनाया हुआ है उनकी तरफ से और जो अपने सकता रूप पार्टी है बीजेपी उसकी तरफ से द्रोपती मुर्मो जी ये दो कंडिटेट हमान लें तो पलस में इसको दो से डिवाइड करने के बाद एक कंडिडेट इसमें पलस कर दिया जाए तो वो राष्टपती पद का उमिद्वार हो जाएगा वो राष्टपती बन जाएगा ये इस प्रकार से राष्टपती पद का जो चुनाओ होता है एकल संकर्मनिय है ये हैं आपकी द्रोपती मुर्मो जी वो इस दप्रेजिडेंसिल कंडिडेट फोर एंडिये के कंडिडेट हैं 2023 में जो होने वाले राष्टपती चुनाओं हैं दो परतियासी एक सत्ता दल है सत्ता धारी दल उसकी तरफ से दुर्पती मुर्मो जी और विबक्सी दल की तरफ से यसवन सिनाजी को मैदान में उतार गया है इसमें किस पक्स का पलड़ा भारी क्यों रहेगा क्योंकि विबिन लगव 19 राज्यों के अंदर इनके सरकारे बनी हुई हैं बीजेपी और वहीं पर यदि देखें जो दूसरे राजनेतिक दल हैं जो प्रांतिय चेत्रिय दल हैं प्रांतिय वो भी आपके जो दुर्पती मुर्मो जी हैं उसकी तरफ उनका प पुरा परियास रहता है इसमें से बहुत से कॉंग्रिस के विधायकों के भी जो मनसा इनी की तरफ है यह आपके कंडिडेट हैं दोनों यह दुर्पती मुर्मो दुर्पती मुर्मो जी और इधर यस्वंत शिनाजी यस्वंत शिनाजी यहां पर यदि हम बात करें अकाले जो कि कॉंग्रेट हैं यहां पंजाब के एक पार्टी हुआ करती थी इसका एंडिये से नातर तूटने के बावजूद भी उसका पल्डाईशी के तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है वहीं पर यदि बात की जाए जो महरास्टर का जो राजनेते घटना करम चल रहा है वहां से भी कॉंग्रेश को काफी नुक्सान हुआ है क्योंकि लगभग 50 विधायक जो मुर्मू के पक्स में अपना वोट डालने जा रहे हैं यानि एंडिये के पक्स में अपना मद्दान करने जा रहे हैं और महरास्टर के विधायकों कि यदि हम बात करें तो महरास्टर के जाएक की जो वोट वेलू हो एक सो पिचेक्तर है और पचास जाते हैं तो आप यह मान के चलिए कि लगभग आठ हजार साथ सो पचास वोट जो द्रोपती मुर्मू की तरफ जा रहे हैं जो कि जीत के अंदर एक बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाले हैं अब यस्वंध स किना के लिए यहाँ पर यदि देखा जाए तो यह जो इलेक्शन है ये इलेक्शन जीतने का नहीं बल्कि एक हार के अंतर को कम करने का रह गया है यहाँ पर यदि हम बात करें पिछले एलेक्शन की तो पिछला जो चुनाव हुआ था उश में सदेश्या थी कॉंग्रेश की जो हारी वी मीरा कुमार ने जो कि राजस्तान से संबंदे थे उनमें हारने के बावजुत 3,67,314 वोट हासिल के थे जो कि राष्टपती चुनाव में सिकर्स्त हासिल करने के बावजुत सबसे ज़्यादा वोट माने जाते हैं अब तक कर और वहीं पर जीतने वाले जो कंडिडेट थे रामनाथ कोविन जी उनको 7,2044 वोट हासिल हुए थे ये भी काफी बड़े अंतर से उस दोरान जीते थे और यहाँ पर अगर जो देखा जाए सबसे ज़्यादा अगर जो पक्स मजबूत है तो वो किश्का है वो पक्स मजबूत दिखाई दे रहा है में ये जो साब दिखाई दे रहे हैं आप हमारे माननिय परधान मंत्री सरी नरेंद्र मोदी जी जो कि विचार मिमर्स मंतन के स सितिती में हैं इनका पहलड़ जो है काफी भारी है क्योंकि 19 राज्यों के अंदर और साथ में जो प्रांतिय दल हैं उनका भी इनको काफी ज्यादा समर्थन मिलने वाला है और चुनाव से ठीक पहले जो महरास्टर का घटना गरम चला है राजनेतिक प्रिवर्तन हुआ है उस तक अपना पोल शिद नहीं किया है किस तरफ जाएंगे उनके भी पूरी पूरी संभावना है कि वो एंडिय की तरफ ही जाएंगे यहाँ पर यदि बात कर लिजाए चुनाव में राजनेतिक दल का प्रेड़ा भारी या भी हमने चर्चा की 19 राज्यों में तो बड़त हास है ही साथ में राजनेतिक दल जो की प्रांती राजनेतिक दल हैं वो भी पूर्य पूरी संभावना है कि वो एंडिय की तरफ जाएंगे और इस परकार से एक तरह से देखा जाए यस्वंत सिनाजी के लिए ये जीत तो दूर की बात यहाँ पर जो पीछे 36314 वोटों का जो एक बड़ी वोट बैंक था हारी हुए कंडिडेट का उस आंकड़े को चुना भी एक चुनोती रहेगी यस्वंत सिनाजी के लिए तो यह चुनाओ किस परकार से होता है कौन-कौन लोग इसमें पार्टिसपेट करते हैं कौन इस बार जो है मैदान में है उन सब पर हमने चरचा की यह वीडियो आपको कैसी लगी अच्छी लगी तो आप सेयर करना कमेंट करना और जो भी साथी चैनल पर नई है वो चैनल को सबस्क्राइब करना ऐसे ही मैदान वीडियो ताकि आपका समय समय पर मिलते रहें तो आज के लिए वीडियो में इतना ह जै हिंद जै भारत